हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। आज हम करने वाले हैं Chapter नंबर फिफ्टीन, पंद्रह। इससे पहले के जितने भी Chapter हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां से अगर आप वहां पर जा सकते हैं या फिर डायरेक्ट प्लेलिस्ट पर भी चेक कर सकते हैं। इंग्लिश रीडर और आपका जो ब्रिज कोर्स का भी कंप्लीट सॉल्यूशन है उसको भी आप देख सकते हैं। चलिए बच्चों शुरू करते हैं पार्ट पंद्रह। ठीक है, पार्ट का नाम है महेश्वर। इस Chapter में जो है आपको मध्य प्रदेश का एक शहर है, दर्शनीय स्थल है, ठीक है, पवित्र शहर है महेश्वर, उसका वर्णन वर्णन दिया गया है विस्तार से। इस Chapter को यदि आपने नहीं पढ़ा तो जरूर पढ़ें, क्योंकि हम जो है इस Chapter में आपका जो पाठ्य पुस्तक का मतलब जो अभ्यास है उसको सॉल्व करने वाले हैं। सबसे पहले आपको दिया गया है क्या कि शब्दकोश से शब्दकोश से खोज कर लिखिए, मतलब इन शब्दों का अर्थ खोज कर लिखना है। तो इनको तो आप पुस्तक के पीछे से ही खोज कर लिखें तो बहुत बढ़िया रहेगा, आपको भी नॉलेज मिलेगी। ठीक है, इसमें से देखकर नहीं लिखें, इसमें से आप केवल हिंट ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, और अपने मन से ही करें। जैसे कि क्वेश्चन नंबर टू में पहला क्वेश्चन है, महेश्वर का प्राचीन नाम क्या है? तो बच्चों जो महेश्वर है उसका प्राचीन नाम हो जाएगा माहिष्मती। क्या हो जाएगा? माहिष्मती। यदि आपने माहिष्मती नाम किसी भी फिल्म में सुना है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि सर इस फिल्म में मैंने माहिष्मती नगर का नाम सुना है। ठीक है, बहुत ही फेमस फिल्म है, याद रखना। ठीक है, उसके दो पार्ट भी बने हैं। चलो अगला क्वेश्चन है, महेश्वर मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित है? तो बच्चों महेश्वर मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में स्थित है। कहाँ पर? इंदौर जिले में स्थित है महेश्वर। यह इंदौर से लगभग डेढ़ सौ किलोमीटर दूर है। लेकिन महेश्वर जो है, महेश्वर इंदौर जिले में नहीं है, मैं बता दूं। वर्तमान में महेश्वर जो है खरगोन जिले में स्थित है। कहाँ पर? खरगोन जिले में। कहाँ पर? खरगोन जिले में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्या है। देखो महेश्वर की खुदाई में किस प्रकार की वस्तुएं प्राप्त हुई? देखो बच्चों, महेश्वर की खुदाई में पुरातात्विक महत्व की अनेक वस्तुएं और अवशेष प्राप्त हुए। पुरातात्विक मतलब बहुत पुराने, ठीक है, तो पुरातन काल के, तो पुरातात्विक महत्व की अनेक वस्तुएं और अवशेष, अवशेष तो आप जानते हैं, बचे बचे खुचे जो भी चीज़ें होती हैं बहुत पुरानी, तो उनको अवशेष बोलते हैं। हाहैय साम्राज्य की स्थापना किसने की? तो हाहैय साम्राज्य की जो स्थापना की वो की अपनी कार्तवीर्य सहस्त्रार्जुन ने। किसने? कार्तवीर्य सहस्त्रार्जुन। ठीक है, अगला है नर्मदा के तट पर किला और शिव का मंदिर किसने बनवाया? तो बच्चों नर्मदा के तट पर किला और शिव का मंदिर महारानी अहिल्याबाई ने बनवाया। महिला महारानी अहिल्याबाई को हम पढ़ चुके होंगे कक्षा सात में, बहुत ही मतलब उनको लोक माता भी कहा जाता था। कई मंदिरों का उनने जीर्णोद्धार कराया है और मंदिरों को बनवाया भी है। अगला है क्वेश्चन नंबर तीन, तो इसमें आपको लघुत्तरीय प्रश्न दिए गए हैं। कहा गया है सहस्त्रार्जुन के वध का क्या कारण था? तो मतलब सहस्त्रार्जुन के वध का कारण क्या था? तो आपको जो पूरा तो नहीं लिखना, तो आपको इतना, इतना लिखना है जितना मैंने टिक किया है। यहाँ से लिखना है आपको यहाँ तक। क्या लिखना है कि सहस्त्रार्जुन ने परशुराम जी के पिता ऋषि जमदग्नि का वध कर दिया। इसका बदला लेने के लिए भगवान परशुराम ने सहस्त्रार्जुन का वध कर दिया। इसके बाद वह स्थान इतिहास में गर्त हो गया। ठीक है बच्चों, इसका यही जो है आपको आंसर लिखना है। अगले आसन पर चलते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, महारानी अहिल्याबाई को के किन किन कार्यों से महेश्वर जो है प्रसिद्ध हो गया। तो बच्चों तो इसको तो आप पूरा ही पढ़ लें और पढ़ने के बाद जो है इसमें जो भी पॉइंट आपको लगे कि हाँ ये लिखने लायक हैं, उनको आप अपनी कॉपी में दो चार पॉइंट नोट कर दें। जैसे कि इंदौर की महारानी अहिल्याबाई ने महेश्वर को एक बार फिर से प्रसिद्धि पाने की प्रसिद्धि प्रदान की। उन्हें यह स्थान बहुत ही प्रिय था। किनको? अहिल्याबाई जी को। इंदौर की रानी थी, याद रखना। उन्होंने इस स्थान पर नर्मदा के तट पर एक किला और उस भगवान शिव का विशाल मंदिर बनवाया। यहाँ स्थित पवित्र शिवलिंग महेश्वर के नाम से प्रसिद्ध है। मंदिर में महारानी अहिल्याबाई द्वारा प्रज्वलित अखंड दीप में यहाँ आने वाला प्रत्येक दर्शनार्थी घी डालकर स्वयं को धन्य समझता है। ठीक है, महेश्वर धार्मिक, पौराणिक, पुरातात्विक, सांस्कृतिक और ऐतिहासिक संपदा से भी संपन्न है। महारानी अहिल्याबाई ने मराठों के शासनकाल में यहाँ सुंदर घाटों, मंदिरों, धर्मशालाओं तथा भवनों का निर्माण कराया। इस काल में महेश्वर का सर्वतोन्मुखी विकास हुआ। यह नगर रेशमी साड़ियों का निर्माण के लिए भी बहुत प्रसिद्ध है। अगला है, महारानी अहिल्याबाई को लोकमाता के रूप में याद क्यों किया जाता है? तो आप इसको इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो आपको यहाँ से लिखना है। देखो बच्चों कि महारानी अहिल्याबाई ने महेश्वर नगर को सर्वोन्मुखी विकास कराया क्योंकि उन्होंने क्योंकि उन्होंने ही इसे प्रसिद्धि प्रदान करने के लिए महान से महान कार्य किए, नर्मदा के तटों पर सुंदर घाटों और मंदिरों का निर्माण कराया। तो आपको ये तीन लाइनें जो है लिख देना है। ठीक है बच्चों, अगला क्वेश्चन क्या है देखिए, अगला क्वेश्चन आपसे कहा गया है पाषाणकालीन सभ्यता के लोग अपना जीवन किस प्रकार व्यतीत करते थे। पाषाणकालीन मतलब पत्थर के जमाने के, याद रख, पाषाण मतलब पत्थर। जब कोई धातु का विकास आविष्कार नहीं हुआ था, केवल जो भी चीज़ थी पत्थरों से ही आग जलाई जाती थी, पत्थरों से ही जो है पहिए भी बनाए जाते थे, ठीक है, गोल गोल पत्थरों से, और पहियों पत्थरों से ही जो है शिकार करने के लिए औजार भी बनाए जाते थे। तो पाषाणकालीन सभ्यता के लोग अपना जीवन किस प्रकार व्यतीत करते थे? देखो बच्चों, नर्मदा जो नदी है अपनी, नर्मदा नदी के घाटी में पाषाणकालीन सभ्यता के पत्थर से निर्मित औजार मिले हैं, इसलिए इसकी बात की गई है। ठीक है, प्रागैतिहासिक काल के पुरावशेषों से पता चलता है कि उस समय यहाँ लोग इस, उस समय यहाँ के लोग घास फूस के झोपड़ियों में या पेड़ों पर बने घरों में रहते थे। उस समय की पाई गई वस्तुओं में लाल काले रंग की मिट्टी, बर्तनों और घड़ों के टुकड़े प्रमुख हैं। संभवतः वे अपनी सुरक्षा की दृष्टि से पेड़ों या पेड़ों पर या ऊंची जमीन पर अपने घर बनाते थे। यह भी सत्य है कि पास पाषाण काल के लोग नदियों, तालाबों आदि के किनारे से ही बसते थे, क्योंकि इन स्थानों पर उनकी आवश्यकता की सारी वस्तुएँ जो प्राप्त हो जाती थी। अब जो है आपको दिए गए उचित शब्दों से आपको खाली स्थान भरना है। तो महेश्वर की खुदाई में की महत्व की वस्तुएँ, तो पुरातात्विक महत्व की वस्तुएँ प्राप्त हुई, ठीक है। महारानी अहिल्याबाई ने महेश्वर में किला और शिव मंदिर बनवाया। महेश्वर की बनी रेशमी साड़ियाँ प्रसिद्ध हैं। और अगला है कि महेश्वर किसके नदी के किनारे बसा है, तो महेश्वर जो है वो नर्मदा नदी के किनारे बसा हुआ है। अब जो है आपको भाषा अध्ययन दिया गया है, व्याकरण वगैरह। तो देखो कहा, क्या कहा गया है आपसे कि निम्नलिखित शब्दों का शुद्ध उच्चारण कीजिए और वाक्यों में प्रयोग करें, ठीक है। तो वाक्यों में प्रयोग करना है इन शब्दों को और आपको मुँह से उच्चारण भी करना है। तो देखो आशीर्वाद, तो सही आंसर हो जाएगा आशीर्वाद। सहस सहस्त्रार्जुन, संस्कृति, ऋषि, जमदग्नि, दर्शनार्थी, प्रज्वलित और पुरातात्विक। इनको तो हमने क्या कर दिया है, प्रोनाउंस तो कर दिया है। अब आप भी बोलें और इनको वाक्य में प्रयोग इस प्रकार से करेंगे कि जैसे कि सबसे पहले आशीर्वाद, तो देव दर्शन करके उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हैं, या हमें माता पिता का आशीर्वाद लेना चाहिए, आप इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। सहस्त्रार्जुन ने ऋषि जमदग्नि का वध कर दिया था, इसको आप इस प्रकार से लिखेंगे। भारतीय संस्कृति है ना, पूरे संसार में अपना प्रभाव जमाई है। ऋषि धौम्य महान त्यागी और लोकरंजक थे। जमदग्नि भगवान परशुराम के पिता थे। शिव मंदिर में दर्शनार्थियों की भीड़ लगी रहती है। अगला है, गाँव में सायंकाल को घर घर में दीप प्रज्वलित किए जाते हैं और महेश्वर पुरातात्विक महत्व का नगर है। क्वेश्चन नंबर टू है, निम्नलिखित शब्दों का समास विग्रह करके उनका सामने उनका समास का नाम भी लिखिए। आप जानते हैं समास जो है अपने, और जैसे कि सबसे पहले हो गया अव्ययीभाव समास, फिर कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास। इन समासों के नाम यदि आपने नहीं, अभी नहीं पढ़े हैं तो मैं एक वीडियो बना दूंगा। फिर आप या तो फिर आप जा जाकर व्याकरण की किताब में देखें तो आपको समास जो है मिल जाएंगे। अभी तो क्योंकि मैं अब समास नहीं बता सकता क्योंकि ये चैप्टर जो है चल रहा है अभी बीच में, तो या फिर आप यूट्यूब पर जाकर कोई भी ऐसी वीडियो सर्च कर सकते हैं तो आपको समास से संबंधित कोई भी वीडियोस मिल जाएंगे। उसके बाद इन क्वेश्चन को आप सॉल्व करें, ठीक है बच्चों। देखो लोकमाता, तो समास विग्रह करेंगे मतलब उसको तोड़ेंगे शब्दों को, तो लोक की माता मतलब जन की माता तत्पुरुष समास है, क्योंकि तत्पुरुष समास की ये विशेषता है कि यदि बीच में कोई भी अभि कारक चिन्ह का उपयोग होता है, का, की, के, न, ने, पर, में, तो इस प्रकार से कोई भी कारक चिन्ह आता है तो वहां पर जो है तत्पुरुष समास होता है। यहाँ पर लोक की आ गया ना, इसलिए जो है यह तत्पुरुष समास है। मधुर ध्वनि, मधुर है जो ध्वनि, कर्मधारय समास की ये विशेषता है कि अगर बीच में है जो के समान के जैसा आता है तो वहाँ कर्मधारय समास है। जैसे कि नील गाय, तो नीली है जो गाय है ना, तो इसका मतलब वहाँ भी कर्मधारय समास है।
अगला है नर नारी, नर और नारी, यहाँ पर द्वंद्व समास है क्योंकि दोनों पद प्रधान है, नर नारी जैसे माता पिता, यहाँ पर भी द्वंद्व समास है, ठीक है। अगला है विशाल मंदिर, यानी विशाल है जो मंदिर, अब है जो आ गया इसलिए इसमें कर्मधारय समास है। अखंड दीप, अखंड है जो दीप, तो इधर में कर्मधारय समास है। महारानी यानी महान है जो रानी, इसमें भी कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। तो अगला क्वेश्चन जो है आपको देखने के लिए मिलेगा कि इनमें आपको प्रयुक्त उपसर्ग छांट कर लिखना है। तो बच्चों उपसर्ग वे शब्द होते हैं जो किसी भी मूल शब्द के आगे लगाए जाते हैं और मूल शब्द के पीछे लगाए जाने वाले शब्दों को बोलते हैं हम प्रत्यय, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले है उपसर्ग, अखंड में आ जो है उपसर्ग है और मूल शब्द है खंड, ठीक है। प्रत्यय जो है पीछे लगाया जाता है, याद रखना। अच्छा, अब प्लस शेष तो अवशेष, प्रसिद्ध में प्रा प्लस सिद्ध प्रसिद्ध, अनु प्लस शासन अनुशासन, बी प्लस ज्ञान विज्ञान, ठीक है। अगला है संधि विच्छेद कीजिए और उनके सामने संधि का नाम लिखिए। तो बच्चों संधि भी आपको पता होना चाहिए, तीन प्रकार की होती हैं अपनी, हो गई एक तो स्वर संधि, एक होती व्यंजन संधि और एक होगी विसर्ग संधि, ठीक है। इनकी भी आप मैं अलग से वीडियो बना दूंगा तो मैं वहाँ आपको डिटेल में बताऊंगा। तो अभी हम चलते हैं महेश्वर में महा प्लस ईश्वर, क्योंकि बीच में जो है आ और ई का मेल हो रहा है इसलिए इसमें स्वर संधि है, ठीक है। मनोहर इसमें विसर्ग संधि है, आशीर्वाद में भी विसर्ग संधि है और दर्शन प्लस अर्थी इसमें जो है आपकी व्यंजन संधि है। अगला है निम्नलिखित वाक्यों में से उद्देश्य और विधेय छांट कर लिखिए। जैसे कि पहला है आपका, इंदौर की महारानी अहिल्याबाई ने सुंदर घाटों, मंदिरों और धर्मशालाओं का निर्माण कराया। अब इसमें हम देख लेते हैं, फिर इसके बाद जो है आपको अपने अनुसार ही सॉल्व करना है, ठीक है, क्योंकि आप पूरा समझ जाएंगे फिर आप करेंगे क्या, मतलब आप पूरा नकल नहीं करना है, आपको अपने दिमाग से ही सॉल्व करना है। देखो इंदौर की महारानी अहिल्याबाई ने यह जो है उद्देश्य उद्देश्य है और सुंदर घाटों, मंदिरों और धर्मशालाओं का निर्माण कराया, ये जो है विधि है, ठीक है। और बाकी जो दो है वो आपको खुद करना है अपने दिमाग से। अगला है सही जोड़ी बनाइए। जैसे कि प्राचीन काल से जो संबंधित है, मतलब यहाँ पर आपको वाक्यांश दिए गए हैं और एक वाक्यांश के लिए एक शब्द जो है आपको यहाँ दिया गया है, ठीक है। तो प्राचीन काल से संबंधित हो तो वो क्या होता है, तो प्राचीन काल से जो संबंधित होता है वो होता है पुरातत्विक, है ना, यानी कि प्राचीन काल से या पुरातन काल से संबंधित। धर्म से संबंधित जो होता है वो धार्मिक होता है, संस्कृति से संबंधित जो होता है वो सांस्कृतिक होता है, और ऐतिहासिक होता है जो इतिहास से संबंधित होता है, वो पुराणों से संबंधित होता है वो पौराणिक होता है, ठीक है। इस तरह से अगला क्या है कि प्रधानाध्यापक को एक पत्र लिखिए जिसमें महेश्वर दर्शनीय स्थल पर भ्रमण दल से ले जाने का अनुरोध कीजिए। तो ये जो है आपको खुद करना है। इस तरह से जो Chapter है वो आपका कंप्लीट हुआ। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में जल्दी ही बच्चों, टेक केयर।